डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं अस्मा अंजुम। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे SATAGE OF DEVELOPMENT CTET के लिए CDP का एक टॉपिक जो कंपलसरी हर पेपर में, हर एग्ज़ाम में आता ही है CTET के। उससे पहले एक चीज़ के टेंथ अप्रैल से CTET की न्यू बैच स्टार्ट हो रही है ऑफलाइन एंड ऑनलाइन। ये जो टॉपिक है इस पे कंपलसरी क्वेश्चन है, किसी भी ईयर का आप पेपर देखिए। तो आज इसमें हम क्या करेंगे कि सारे स्टेजेस देखेंगे, उस स्टेजेस में कौन-कौन सी चीज़ें होती है और इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस है प्रीवियस ईयर के हैं या और कौन-कौन से क्वेश्चंस उस पर बनते हैं, सारे हम नेक्स्ट वीडियो में कवर कर लेंगे। एक स्टेज होती है वो है प्रीनेटल स्टेज, जिसे हम अभी काउंट में तो नहीं लेते, इन्फेंसी से लेते हैं, लेकिन प्रीनेटल पीरियड क्या होता है वो देख लेंगे। ये ज़ीरो टू बर्थ यानी कि पैदाइश से पहले का, पैदा होने से या बर्थ से पहले का जो टाइम होता है उसे प्रीनेटल पीरियड कहते हैं। 280 डेज़ का होता है और एज इसे ज़ीरो एज कहा जाता है, यानी कि बिफोर बर्थ 9 मंथ का जो टाइम होता है बर्थ से पहले, पैदा होने से पहले, तो उसे कहते हैं प्रीनेटल पीरियड। इसे 3 पार्ट में डिवाइड किया गया है। 0 टू 2 वीक्स जर्मिने, जर्मिनल पीरियड कहते हैं इसे, फिर 3 टू 8 वीक्स इसे एम्ब्रियोनिक पीरियड कहते हैं, और फैटल यानी कि 9 वीक्स से तो पूरा बर्थ तक, बच्चे के पैदा होने तक। तो ये 3 पार्ट में इसे डिवाइड किया गया है। अब हम देखते हैं इन्फेंसी। इन्फेंसी का टाइम क्या होता है, टाइम पीरियड क्या होता है, बच्चा इसमें क्या क्या करता है, चाइल्ड क्या क्या करेगा। तो इन्फेंसी होता है बर्थ टू 2 ईयर, यानी कि जैसे ही बच्चे की बर्थ होती है तो उससे तो पूरे 2 ईयर तक का जो टाइम पीरियड है। चाइल्ड डू अनकोऑर्डिनेट मूवमेंट, यहाँ बच्चा अनकोऑर्डिनेट मूवमेंट करता है। अनकोऑर्डिनेट मूवमेंट यानी कि क्या, कि वो मूवमेंट जिसके लिए उसे सपोर्ट की ज़रूरत पड़ेगी, वो बिना सपोर्ट नहीं कर सकता किसी चीज़ को, बच्चे को सहारे की ज़रूरत पड़ती है। Collect information through senses, child अपने सेंस ऑर्गन, जो सेंसरी ऑर्गन है, eyes, ear, skin, tongue and nose, तो ये सेंस ऑर्गन के थ्रू बच्चा इंफॉर्मेशन गेन करता है। Response to human voice and touch, बच्चा ह्यूमन वॉइस का और टच का रिस्पॉन्स भी करता है। जैसे कि उसे कोई कहीं से आवाज़ आ रही है तो बच्चा उस साइड देखेगा, या उसे टच करो तो बच्चा आपकी तरफ देखेगा। लर्निंग बाय सेंस ऑर्गन, बच्चा अपने सेंस, सेंस ऑर्गन का यूज़ करता है, सेंसरी ऑर्गन के थ्रू इंफॉर्मेशन गेन करता है। It is early period of child development in which the child grow rapidly after birth. तो इस पे क्वेश्चन आता है कि बच्चे की रैपिड ग्रोथ किस पीरियड में होती है? तो आफ्टर बर्थ जो टू ईयर होते हैं, जो दो साल होते हैं, बहुत फिजिकली बहुत रैपिडली बच्चा ग्रो होता है, बहुत तेज़ी से उसकी नशोनुमा होती है। Child learn to sit, crawl, stand, making bubbling sound. बच्चा इसमें क्या करता है, बैठता है, रेंगता है, खड़े होना शुरू कर देता है और बबलिंग साउंड को भी बच्चा क्रिएट या प्रोड्यूस कर सकता है। Physical development of child is rapid from birth to two year. ये अभी मैं आपको बता चुकी हूँ कि बच्चे की बर्थ से तो टू ईयर में बहुत रैपिडली, बहुत तेज़ी से उसकी फिजिकल ग्रोथ होती है। इसके कैरेक्टरिस्टिक क्या है? Rapidly, rapidity in physical development के फिजिकली बच्चा बहुत तेज़ी से बढ़ता है, मेंटल एक्टिविटी शुरू होती है बच्चे की। अब मेंटल एक्टिविटी में बहुत लॉजिकली सोच रहा है, क्रिटिकल थिंकिंग आ रही है, एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग आ रही है, ये नहीं है, यानी कि मेंटली बच्चा मेंटल एक्टिविटीज़ की तरफ बच्चा इसमें जाता है। अपीयरेंस ऑफ टीथ यानी कि दांत आना शुरू हो जाते हैं, डिपेंड ऑन अदर, बच्चा दूसरों पर डिपेंड हो जाता है। Use sensory organ for taking information, अब बच्चा सेंसरी ऑर्गन को यूज़ करता है इंफॉर्मेशन गेन करने के लिए। तो ये वो पीरियड है इन्फेंसी जहाँ पे बच्चे की ग्रोथ बहुत तेज़ी से हो जाती है, अनकोऑर्डिनेट मूवमेंट बच्चा यहाँ पे करता है और टोटल अपने सेंस ऑर्गन का यूज़ करता है। जैसे कि पियाजे की थ्योरी में सेंसरी मोटर स्टेज उन्होंने बताए थे कि बच्चा अपने सेंस ऑर्गन का यूज़ करता है, वैसे ही टोटल ये इन्फेंसी का पीरियड होता है। अब नेक्स्ट देखेंगे हम कि क्लासिफिकेशन कैसे किया गया है चाइल्डहुड को। इन्फेंसी के बाद चाइल्डहुड आएगा तो चाइल्डहुड को क्लासीफाई किया गया है फोर कैटेगरी में। इन्फेंसी यानी कि zero to birth, sorry birth to two year होना चाहिए, early childhood two to six year, middle childhood या later childhood six to twelve year और एडोलेसेंस यानी कि ट्वेल्व टू एटीन ईयर का टाइम पीरियड होता है। तो ये फोर कैटेगरीज में इसे डिवाइड किया गया है। अब हम देखेंगे पहला उसमें अर्ली चाइल्डहुड। अर्ली चाइल्डहुड यानी कि zero to sorry two to six year. अब इसमें क्या होता है, बच्चा, बच्चे की डेवलपमेंट कैसे होती है या इसके अदर नेम्स क्या है, वो सारी चीज़ें हम देखेंगे। तो इस स्टेज के जो और नाम है वो है टॉय एज। टॉय एज या क्या है कि बच्चा बहुत ज़्यादा इंगेज्ड रहता है इस टाइम में, किस चीज़ में, अपने टॉयज़ के साथ प्ले करने में, यानी कि बच्चा अपने टॉयज़ के साथ खेलता है इस स्टेज में और एजुकेट भी होता है किससे, अपने टॉयज़ के थ्रू। कैसे शेप समझना शुरू करेगा, शेप, कलर, साइज़ सॉर्ट करना, अलग अलग ग्रुप कर लेना खेल ही खेल में, तो ये सारी चीज़ें बच्चा इस एज में करना शुरू कर देता है। उसके बाद है इमिटेट या इमीट एज। इस एज में बच्चा इमीट करता है अपने अडल्ट को, ये भी उसका एक नाम है इमिटेशन एज। जैसे कि ये अडल्ट है, अब बच्चा अपने अडल्ट को क्या करेगा, यहाँ पर इमिट करेगा, जैसे वो जो भी वो सुनेगा कि जो उसके बड़े बोल रहे हैं वही वो दोहराएगा। तो ये भी चीज़ इस स्टेज में होती है। नेक्स्ट देखेंगे अब हम gang age. Gang age later childhood में भी आता है, लेकिन यहाँ पर गैंग एज किस हिसाब से है कि बच्चा अपनी एज के जो बच्चे होते हैं उनके साथ खेलता है। Pre school age, pre school age यानी कि क्या कि स्कूल जाने से पहले की जो एज है, ये बच्चे स्कूल जाने से पहले की उनकी जो एज होती है उसे प्री स्कूल एज कहते हैं, तो वो भी अर्ली चाइल्डहुड में ही आएगा। इसमें बच्चे और क्या करते हैं, at this stage the curiosity is develop. इस स्टेज में अर्ली चाइल्डहुड में बच्चों में क्यूरियोसिटी बहुत ज़्यादा होती है, यानी कि जुस्तजू बहुत, जिज्ञासा बहुत ज़्यादा हो जाती है। और ये कैसे एक्सप्रेस होती है, expression of curiosity takes sensory motor form initially and later it is in the form of asking question. यानी कि पहले क्या होता है कि बच्चों में क्यूरियोसिटी होती है, तो बच्चे क्या करते हैं अपने सेंस ऑर्गन के थ्रू इंफॉर्मेशन गेन करने की कोशिश करते हैं, लेकिन बाद में वो लोग क्वेश्चंस पूछना शुरू कर देते हैं, तो बच्चे बाद में क्वेश्चनिंग की तरफ जाते हैं, तो इसलिए इसे क्वेश्चन स्टेज भी या क्वेश्चन एज भी कहा जाता है इस स्टेज को। In this period the child concern physically and mentally independent. अब यहाँ पे बच्चा फिजिकली और मेंटली भी इंडिपेंडेंट होने की शुरुआत कर लेता है। डेवलप सेल्फ एस्टीम, अब यहाँ पे सेल्फ एस्टीम यानी कि सेल्फ रिस्पेक्ट आना शुरू हो जाती है बच्चे में, और सेल्फ सफिशिएंसी भी इसमें आती है, या बच्चा सेल्फ सफिशिएंट बनता है, यानी कि वो अपने काम खुद करने की कोशिश करता है। फाउंडेशन ऑफ सोशल बिहेवियर, कि बच्चे यहाँ पे क्या करते हैं, अपनी ही एज वालों के साथ थोड़ा खेलना चाहते हैं, मिलना चाहते हैं, तो ये फाउंडेशन हो जाता है सोशल बिहेवियर का। डेवलपमेंट होती है फिजिकली भी, जो बहुत रैपिडली होती है, कॉग्निटिवली भी होती है, इमोशनल भी होते हैं बच्चे, और सोशल डेवलपमेंट भी यहाँ पर होती है बच्चे की इस स्टेज में। तो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट स्टेज है early childhood. Child begins talk and walk, यहाँ पे बच्चा बोलना भी शुरू करता है, चलना भी शुरू कर देता है, इंफॉर्मेशन सीकर हो जाता है क्योंकि क्यूरियोसिटी होती है। पैरेलल प्ले करता है, पैरेलल प्ले पे क्वेश्चन पूछा भी गया है। पैरेलल प्ले यानी कि बच्चा यहाँ पे समझो जो चीज़ देखता है वो करता है। पैरेलल प्ले करना यानी कि जो चीज़ देखेगा वो चीज़ वो करेगा, तो इसे कहते हैं पैरेलल प्ले करना। एक्टिव मेंबर ऑफ फैमिली बन जाता है, इस पे क्वेश्चन पूछा गया है। एक्टिव मेंबर ऑफ फैमिली बन जाता है, ये इंपॉर्टेंट है। नीड अप्रूवल ऑफ पेरेंट्स, कि उस हर चीज़ में उसे अपने पेरेंट्स से की रजामंदी की ज़रूरत होती है कि वो पूछ कर किसी चीज़ को करता है। Language develop more than other stage, यहाँ पे लैंग्वेज डेवलप बहुत तेज़ी से होती है, ये सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Socialization takes speed in early childhood, कि सोशलाइजेशन भी बहुत स्पीड में होता है, ये थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो ये तीनों ही बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि बच्चा एक्टिव मेंबर अपनी फैमिली का कब होता है, अर्ली चाइल्डहुड में। लैंग्वेज डेवलपमेंट बहुत तेज़ी से और बहुत अच्छे से किस स्टेज में होती है, अदर स्टेज को कंपेयर अगर करें तो वो है अर्ली चाइल्डहुड। और सोशलाइजेशन भी बहुत स्पीड में कब होता है, अर्ली चाइल्डहुड। तो 2013 और 2014 में इस पे ऑलरेडी क्वेश्चन पूछा गया है, ये सोशलाइजेशन पे भी, लैंग्वेज पे भी और एक्टिव मेंबर कब होता है बच्चा अपने फैमिली का। तो ये तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें थी अर्ली चाइल्डहुड की जिस पे क्वेश्चन पूछे भी गए हैं। अब हम देखेंगे लेटर चाइल्डहुड। लेटर चाइल्डहुड यानी कि सिक्स टू लेटर चाइल्डहुड यानी कि सिक्स टू ट्वेल्व ईयर। इसके अदर नेम क्या है, अर्ली स्कूल एज के बच्चे स्कूल जाना शुरू कर देते हैं, गैंग एज के वो टीम बनाते हैं, स्कूल जाना शुरू करते हैं। चाइल्ड फॉलो देयर टीचर। अब अर्ली चाइल्डहुड में बच्चे को क्या ज़रूरत थी, अपने पेरेंट्स की अप्रूवल की। लेकिन जब बच्चा स्कूल में जाता है तो बच्चा फॉलो करता है अपने टीचर्स को। तो बच्चा किस स्टेज में अपने टीचर को फॉलो करता है, वो है लेटर चाइल्डहुड में। और क्वेरल स्टेज हो जाती है, यहाँ पे बच्चे क्या करते हैं, लड़ाई झगड़ा भी करना शुरू कर देते हैं। School becomes agency and peer agent. Agency क्या होती है या स्कूल एजेंसी बच्चे की कब बनता है, तो वो होता है लेटर चाइल्डहुड से स्टार्ट हो जाता है। एजेंसी यानी कि क्या, कि वो प्लेस या ऐसी जगह जहाँ बच्चा जाकर कुछ ना कुछ सीखता है। तो बच्चे को जहाँ से स्किल सीखता है वो अदर या महारत सीखता है तो वो उसके लिए हो जाती है एजेंसी। तो बच्चे के लिए एजेंसी है स्कूल और एजेंट होते हैं उसके पीयर्स यानी कि उसके classmate. This is a period for moral development. देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है लेटर चाइल्डहुड के लिए कि मॉरल डेवलपमेंट का पीरियड सबसे बेस्ट कौन सा होता है, तो मॉरल डेवलपमेंट का पीरियड होता है लेटर चाइल्डहुड। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
फिजिकल डेवलपमेंट इसमें भी बहुत अच्छे से होती है, इमोशनल डेवलपमेंट होती है, इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट यहाँ पर शुरू हो जाती है, क्योंकि बच्चा कहाँ जा रहा है, स्कूल में। स्कूल उसके लिए है एजेंसी, वहाँ पे बच्चा सीखेगा तो इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट भी बच्चे की होगी। सोशल डेवलपमेंट भी बच्चे की यहाँ पर होती है। डेवलप पावर ऑफ रीजनिंग, यानी कि यहाँ रीजनिंग भी बच्चा स्टार्ट कर देता है, परसेप्शन करना शुरू कर देता है, यानी कि अंदाजे अनुमान लगाना शुरू कर देता है, ऑब्जर्वेशन शुरू कर देता है, यानी कि किसी भी चीज़ को डीपली देखना, ऑब्जर्व करना, मुशाहिदे करना शुरू कर देता है और लॉजिकली भी बच्चा सीखना शुरू कर देता है। ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे लेटर चाइल्डहुड के। अब हम देखेंगे एडोलेसेंस। एडोलेसेंस यानी कि 12 टू 18 ईयर, जिसे कहते हैं उनफवान शबाब का दौर। Adolescence come from Latin word, ये किस वर्ड से आया है? लैटिन से, और उसके मीनिंग है to grow, to become mature, ये इसके मीनिंग होती है। अब एडोलेसेंस के भी तीन नाम हैं, मिरर एज, निगेटिव एज और रीबर्थ एज। इस एज में बच्चा अपने अपीयरेंस को लेके, अपने लुक को लेकर के बहुत ज़्यादा कंसर्न करता है, फिक्र करता है उस चीज़ की। पुबर्टी अक्योर होती है, बच्चे जवान होते हैं, हार्मोनल चेंजेस होते हैं, फील इन्फेरियर, बच्चे खुद को बहुत बड़ा सोचने की शुरुआत करते हैं। प्रॉब्लम ऑफ ईगो, यहाँ पे ईगो वाली चीज़ आ जाती है कि थोड़ा सा ईगो आना शुरू हो जाता है। आइडेंटिटी सीकर होते हैं बच्चे, यानी कि इस एज में बच्चे अपनी आइडेंटिटी को तलाश करते हैं, सोसाइटी में अपनी आइडेंटिटी को बनाना चाहते हैं, एक्टिव मेंबर ऑफ सोसाइटी बन जाते हैं। तो एक्टिव मेंबर ऑफ फैमिली बच्चा कब बनता है और एक्टिव मेंबर ऑफ सोसाइटी बच्चा कब बनता है, ये इंपॉर्टेंट है याद रखना। एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग आ जाती है, spend more time with their peers. अब बच्चे यहाँ पे बहुत ज़्यादा वक्त अपने पीयर्स के साथ स्पेंड करते हैं, तो इसलिए उनका जो पीयर ग्रुप है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है सोशलाइजेशन में। पीयर ग्रुप बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है उनकी फैमिली से भी बढ़ के। एडोलेशन स्टेज में इंटरपर्सनल स्किल डेवलप होती है बच्चों में थ्रू फ्रेंडशिप, क्योंकि पीयर ग्रुप उनका बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। Adolescence is the transitional stage of childhood and adulthood. Adolescent stage is emotional force most affected. अगर ये क्वेश्चन आता है कि वो कौन सी स्टेज है जिसमें इमोशनल फोर्स बहुत इफ़ेक्ट करती है बच्चे पर, तो वो होता है एडोलेसेंस।
अडल्टहुड देखेंगे। अब अडल्टहुड में 19 टू 30 ईयर का एक टाइम होता है जहाँ पर्सन फॉर्मल और इनफॉर्मल दोनों ही तरीके से बिहेव करना सीख लेता है। फिजिकल डेवलपमेंट पूरी तरह कंप्लीट होती है, मैच्योरिटी आती है, इमोशनल डेवलपमेंट हो जाती है, कंसर्न करता है अपने जॉब को लेकर, चिल्ड्रंस को, हेल्थ को और फैमिली को लेकर फिक्रमंद रहता है। Love and acceptance they still take main role. अब लव एंड एक्सेप्टेंस जो होती है, लव वाली चीज़, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है अडल्टहुड में। तो ये सारी की सारी स्टेजेस हमने देखे डेवलपमेंट की। इसके कुछ क्वेश्चंस हम इसमें कर लेते हैं, लेकिन इसके टोटल जितने भी क्वेश्चंस हैं सारे के सारे हम एक वीडियो में करेंगे, तो उससे और क्लियरिटी हो जाएंगी कि क्वेश्चन किस तरह से पूछे जाते हैं और हम किस तरह से राइट एंड रॉन्ग ऑप्शन को ईजिली सेलेक्ट कर सकते हैं। Early childhood is dash period for language development. अब हमने ये चीज़ देखी है कि लैंग्वेज डेवलपमेंट के लिए जो बेस्ट है पीरियड है वो है अर्ली चाइल्डहुड, और उसके अलावा सोशलाइजेशन के लिए भी अर्ली चाइल्डहुड है। और उसके अलावा एक और हमने देखे हैं कि बच्चे एक्टिव मेंबर बन जाते हैं उनके फैमिली के, तो वो भी अर्ली चाइल्डहुड ही है। तो अर्ली चाइल्डहुड के में लैंग्वेज डेवलपमेंट हमें पता है कि बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो ऑप्शन देख लेंगे, और not so significant ये तो नहीं, ये रॉन्ग हो गया। एंड अनइम्पॉर्टेंट, अनइम्पॉर्टेंट तो है नहीं, सेंसिटिव ये बिल्कुल सही है, और न्यूट्रल ये है नहीं, यानी कि सेंसिटिव पीरियड होता है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है लैंग्वेज डेवलपमेंट के लिए अर्ली चाइल्डहुड का पीरियड। चाइल्डहुड कैटेगरी, अब चाइल्डहुड किस कैटेगरी में आती है? 11 टू 18 ईयर नहीं, बर्थ टू 6 ईयर नहीं, बर्थ टू 2 ईयर तो इन्फेंसी हो जाती है, और 2 टू 6 ईयर होता है अर्ली चाइल्डहुड, यानी कि चाइल्डहुड इसमें पूरा कवर हुआ है कि नहीं। 18 टू 24 ईयर है नहीं, 16 टू 11 ईयर ये राइट आंसर है, क्योंकि 2 टू 6 ईयर अर्ली चाइल्डहुड का पीरियड है और 6 टू 12 ईयर या 11 ईयर लेटर चाइल्डहुड का है, यानी कि पूरा चाइल्डहुड कैटेगरी हमने इसमें ले लिए इस ऑप्शन से, तो आंसर हो जाएगा 6 to 11 year. The development of the child is rapid, बहुत रैपिडली तेज़ी से होती है बच्चे की डेवलपमेंट। किस स्टेज में? From birth to 1 year नहीं, फ्रॉम बर्थ टू 2 ईयर यानी इन्फेंसी में, ये राइट है, अभी हमने देखे इन्फेंसी में होती है। From birth to 5 year नहीं, फ्रॉम बर्थ टू 10 ईयर भी नहीं। तो अभी हमने देखे कि इन्फेंसी में फिजिकल डेवलपमेंट बहुत रैपिडली एकदम तेज़ी के साथ हो जाती है बच्चे की, तो ये है उसका सेकेंड राइट आंसर।
फ्रेंड्स, CTET के लिए न्यू बैच स्टार्ट हो रही है टेंथ अप्रैल से। टेंथ अप्रैल से ऑनलाइन एंड ऑफलाइन। ऑनलाइन होंगी ये टीचमिंट ऐप पर। टीचमिंट ऐप पर डेली जो भी लेक्चर्स होंगे, जिन सब्जेक्ट के लेक्चर्स होंगे, वो सारे के सारे रिकॉर्ड हो जाएंगे टिल एग्ज़ाम। जब तक एग्ज़ाम नहीं होता तब तक वो सारे ही वीडियो टीचमिंट ऐप पर रिकॉर्ड रहेंगे। और ऑफलाइन के लिए यहाँ पर एड्रेस है, कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ नीचे दिया गया है, रजिस्ट्रेशन के लिए आप कॉल कर सकते हैं। टेंथ अप्रैल से paper first and paper second both method batch start हो जाएंगी। और अभी जो बैच चल रही है वो T A I T, T A I T की बैच अभी चल रही है। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक भी कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए। शेयर ज़्यादा कीजिए। टेक।